अगर इस ब्लॉक पर में कोई फोर्स में लगाँ तो यह ना तो चलेगा ना चलने ही खोशिश करेगा जलाने के लिए तो चलने को ड़े ह atención तो यह यह ब्लॉक करने के इसकी टैंडनंसी होगा पूशकता वर्स खन अभ न उसको चलाने के लिए तो यह यह कंडेंसी होगी के मोट करके और जो मौट करने की तेंदेंसी की मोट करेगा तो तुरत एक के प्र जा का जो कि इसके और इसके सब्सक्राइब करें तो यह बोल दोगे तो चल जाएगी कि निच वारी बोड़ी रेस्ट परोगा लेकिन जब यह भी मोब कर रही होगी तब कैसे पता लगां तो यह द्यान रखे हमेशे और एक छोटी सी बाहर में आपको बता रहा हूं कि वेनेवर टू बोड़ी सार इंक इस अब जाएगा तो एक शोटेंगे न ददा मॉली क्या सब्सक्राइब यह अद्रेग्शक तो आपको इसको क्या ऐए और इस संटेक्ट पोर्स का जो हरें कंपोनेंट है कूसी को फ्रिक्शिन कहते हैं और वर्टिकल कंपोनेंट को कहते हैं नौर्म प्रिक्षिन जो कि व इसका नाम Fc रख देता है यह इनका result नेरे तो वकर किसी question में आप से contact force गया आजा है तो आप friction की normal reaction की value को से पहले देता है इसका result नेरे पहले अगे ज़िए दुए देता है तो आप आप दा- cause of a friction यह लिखा भी मैंने की contact force यह आ गया है कि जो दो सर्फेसे एक दूसरे कंटेक्ट में है उनके मॉलेक्ट के बीच में जो अट्रेक्शन वजए से यह फोर्स है संजहे कैसे इसको डिटेल में कैसे जाए इटेल में ऐसे जाओ कि देखो जैसे यह यहाथ है मेरा यह देखने प्लेन लगा है कि इसी के उपर में दूसरह हत रखता हूं और तो मुझे लगता कि यहां से यहां तक यहां से लेकिए यहां तक का दो एरिया वह इक दुसरे के कंटेक्ट में आगें तो अगे आशी दोख नोगी zた कि यह बॉड़ी को और और इर्लाज़ कि वजह सी यहां कुछ कुछ प्ट पर ऑझने का अगा इंग. एकां से यहां तक का जो थो आव ढम में लगा रहाता हैं। लेकिन आक्ष़। का हां गांता हैं। तो कि हम ऐसा कह सकते हैं कि actual area of contact is less than apparent area of contact, बिल्कुल कह सकते हैं, apparent वो जो हमें दिख रहा है, और actual वो जो है रास्तों में, तो एरिया तो बहुत कम है हाता में, अब इन पाइंट पर pressure कितना होगा, FFOR नहीं, pressure क्यों आएगा, weight of the upper body के वो जैसे आया का, और इन पाइंट का क् कम है, तो इन पाइंट क्या होगा, pressure बढ़ेगा, एरिया कम है तो pressure बढ़ेगा, pressure बढ़ेगा, तो जो molecules होगे, गुजरे के बहुत close आगा, molecules of the two surfaces come very close to each other, और इसके वज़े से उनके बीच में attraction force होगा, वो बढ़ेगा, और बच्छों ये attraction force ज्यादा होगा, तो ये दो molecules ज अब अगर में उपर वाले molecule को आगे चलाना चाहूँगा, ये नीचे वाला के अगर है खीचेगा वापस इसे बीचाँगा, फिर में से आगे चलाना चाहूँगा, फिर ये खीच लेगा, तो क्या notice कर रहा हो, कि जब कभी उपर वाले को आप चलाने कोशिश कर रहा हो, तो ये जो नीचे वाली सर्फेस है जिसके पर वो चर्व होई है, उसके molecules वापस कीचेंगे उसे, और जब वापस कीचेंगे तो motion का पोज हो गया है, तो मैने क्या बताया था, friction आपको, it is due to intermolecular force, तो इका तनमना, it is due to intermolecular force of protection, उसको में एक्स बेना है, आप जैसे हम किसी स समत होगी, उतना area of contact बढ़ेगा, area of contact बढ़ेगा, तो pressure कम होगा, molecules के बीच का gap कम हो जाएगा, force of attraction रिडियूस होगा, टाइपस of friction, basically, दो इतरे के friction, static and kinetic, kinetic फिर दो इतरे के होते है, sliding and roller, static की maximum value को ना करते हैं, limited, now what is static friction, कि आप किसी body पर force लगा रहे हो, और आपके force लगान इसकी tendency तो है, move करने की, लेकिन भूब नहीं कर रहे है, एक्चल में, एक्चल में, इनके बीच में को relative motion नहीं हो पा रहा है, तो आप के हैंगे, समय जो friction लग रहा है, वो static होगा, कितना होगा, सरी, ये static friction कितना होगा, जी, तो आपको सीधी equation है, applied force minus friction is equal to resultant M, but motion तो हो नही इसलिए इसको एक नाम दिया, इसलिए इसको एक नाम दिया, क्या नाम दिया इसको, it is self-adjusting force, यानि आप अपना force अगर 4 newton लगाये हो, और ये body move नहीं कर रहे, तो static friction 4 newton, आपने बडागर इसको 7 newton कर दिया, move कर दिया, ये भी 7 हो जाया, ये है कुसी, आपने इसे बडा चला ना, ये भी 10 हो जायागा, ये ना, कैसे हो जायागा, जी दिखते रहा, कैसे हो जायागा, और अगर फिजिक समय ना, चाते है, तो तुम यह को होगे, मैंने 10 newton का force लगाया, फिर भी नहीं चला सरी है, इसको बलब 10 newton वाला को ये post कर रहा है, और मेरा force इसको से cancel हो ज जैसे जैसे बढ़ाओगा, ये भी बढ़ेगा, इसको कहते है, अब यही से बात हो रहा है, ये बढ़ाते है, आप अपने force को एक ऐसी वेली पर लेगे, कि आपकी जो block है, आपकी जो body है, वो ready to move हो लेगे, इसको कहते है, ready to move, या add the gorge of motion, motion के लिए तयार हो चुकी है, और इस force को इतना लगा चुकी होगे, कि ये ready to move होगी, उससे में जो steady friction होगा, जो कैसा होगा, maximum होगा, क्यों कि इसके बात हो खत्म होगा, और इस maximum steady friction को नाम करते हैं, जो मैं लिखाता होगा, limiting friction, तो what is limiting friction, it is the maximum value of steady friction, चीके न, कब when the body is at the verge of motion, at the stage of motion, और इसका एक गूसा में जो समझेगा, जो कि इसके बाते हैं, इसके नाम कि इसके दिफ्रिक्शन के maximum value तो है है, माले मैं क्याता हूँ, ये 8 newton है, तो आपसे कर कोई पूछे इस ब्लॉग तो चलाने के लिए, कैसे रहाँ नद्र होगे नहीं, क्यासे, 8 newton है, इस स्टाटी तो चलने का नहीं होगा इस पर वो चलाने के लिए तो अजय से ज्यादा करना पड़ेगा इस पर वो श्रॉट जस्ट सब्सक्राइब इसलिए कर पभी उमें कहा जाए कि किसी बॉडी को किसी सर्केस पर चलाने के लिए कितना मिनिमम्म फोर्स मुझे चाहिए का तो मैं जवाब दूगा लिमिटिंग तो यह आपको निमरिकल में इस ते से थी हल्ग बढ़ेगा अब इसी में देखो लॉज ऑफ इस्टेडी फ्रिक्शन क्या है लॉज ऑफ स्टेडी फ्रिक्शन में यह कहते हैं कि यह डिपेंड करता नेचर आप तू सर्फेसे से इस इस अटेवल है जाब इसके पर मैं एक बूदन पीस रख्खा एक बूदन पीस रख्खा इक भूट रख एक बूट अ कि नतील का मुट्राओं गाँ तो मैं नोटिस करोंगा तीनों फ्लिक्शिन अलग लगा था क्योंकि कॉंकि कांटेक्ट बोड़ी बदल रही हीना टेबल बूट इसका नेचर अफ सर्फेस पर इ अलग लगा जाए लेकिन तर जब नॉर्मल गिक्षन सेम है यह सेम तभी लाएगा जब यह सेम और अगर यह सेम है यह नहीं गदल रहा तब यह रेडिया के नहीं चेंग पर रहा है और लास्ट पाइट है कि जो फस मेक्सिमम है वो डिर्क्टिव पॉष्टन तो नॉर्मल गिक्षन को हटा कर इसको कॉंस्टेंट भी उसको नाम करेंगे कॉफिशंट अब स्टेटि फ्रिक्षन यू नोगा अगर आपको यह कुष्टन दिया जैसे कि यह एक बोडी है एक सर् नुटन का फोर्स लगाने से साथ लगाने से क्या चलेगी तो आपको क्या करना होगा सोचो आप अब यह बात समझाएगी कि आप में लिमिटिंग फ्रिक्षन की बेरी निटाल के रख लोगा आप समझागा सर इससे पहला तो समुछ चलना ही लिए मैंने कितना फोर्स लग कि कि